चैनल पर। दोस्तों एचएसएससी की आज बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। सभी एग्ज़ाम से रिलेटेड, एग्ज़ाम के आपका शेड्यूल से रिलेटेड कहें या फिर जो नई भर्तियाँ होंगी अभी उनसे रिलेटेड। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप डी के चौदह हज़ार पदों के लिए सीईटी के लिए एक दो दिन में पंजीकरण प्रक्रिया शुरू करेगा। यानी कि दोस्तों, जो सीईटी के लिए, जो सीईटी ग्रुप डी का होना है, उसके एक बार फिर से पोर्टल खोला जाएगा, दोबारा से रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया उसकी शुरू होगी वन वीक के लिए। तो वो एक दो दिन में आपका शुरू होने वाला है पोर्टल दोबारा से। जो स्टूडेंट रह गए हैं दोस्तों, जिन्होंने पहले अप्लाई नहीं किया था, वो अभी अप्लाई कर सकते हैं। ग्रुप सी के लगभग सैंतीस हज़ार पदों का विज्ञापन अगले दो सप्ताह के भीतर संभव। ग्रुप सी पदों के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट मार्च में शुरू करने का प्रस्ताव। तो मार्च से आपके एग्जाम शुरू हो जाएँगे, क्योंकि दोस्तों अभी फरवरी और पूरा मार्च आपके टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम चलेंगे, इसलिए जो सेंटर्स में है उनमें दिक्कत हो सकती है, लेकिन एडजस्ट हो पाया तो दोस्तों हो सकता है कि आपके मार्च में भी कुछ एग्जाम हो जाएँ। उसके बाद देखिएगा, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप डी के लगभग चौदह हज़ार पदों को के लिए सीईटी लेने से पहले एक दो दिन में पंजीकरण प्रक्रिया शुरू करेगा। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने शुक्रवार को दैनिक सवेरा के साथ विशेष बातचीत में बताया कि ग्रुप डी के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी मार्च में होगा। इसके लिए एनटीए के साथ बातचीत हो चुकी है, मगर अभी एनटीए ने की तरफ से लिखित में नहीं आया। तो उन्होंने डेट तो बताई थी चार या पाँच मार्च या फिर दोस्तों दस या ग्यारह मार्च, इस तरीके से आपका ग्यारह या बारह मार्च होगा, एक बार चेक कर लेना। ये डेट उन्होंने दी थी, इन डेट्स में आपका उन्होंने जो ना टेस्ट कराने की बात कही थी। कई लाख उम्मीदवारों ने ग्रुप सी और डी दोनों के लिए वन टाइम पंजीकरण कर रखा, मगर ग्रुप डी के लिए नया पंजीकरण शुरू करने का फैसला किया है। उन्होंने बताया कि जिन्होंने वन टाइम पंजीकरण पहले कर रखा उन्हें अपडेट करने का मौका दिया जाएगा। इस अपडेट में वे त्रुटियां दूर कर सकते हैं या नया सर्टिफिकेट अपलोड कर सकेंगे। इससे आयोग के स्तर पर ही जांच की जाएगी और उन्होंने बताया कि इसके लिए एक दो दिन में नोटिस जारी करने का प्रयास रहेगा, क्योंकि कम से कम एक सप्ताह के लिए इस उम्मीदवारों को इसका टाइम दिया जाएगा। भोपाल सिंह खदरी ने कहा कि चूँकि दसवीं पास सत्रह सिलेबस आना है तो ग्रुप डी के लगभग चौदह हज़ार पदों के लिए सीईटी लिया जाएगा। एस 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 सी पैटर्न पर होगा स्क्रीनिंग टेस्ट में प्रश्न। तो भोपाल सिंह खदरी ने बताया कि जॉब सीईटी हो चुका है ग्रुप सी के लिए और जो नई भर्तियां आएंगी ग्रुप सी से संबंधित, उनमें जो ना हरियाणा से संबंधित और अन्य जनरल नॉलेज से संबंधित सवाल पूछे जा चुके हैं। इसलिए स्क्रीनिंग टेस्ट में अब साठ से सत्तर फीसदी सवाल जो ना दोस्तों वो विषयों के बारे में पूछे जाएंगे जो फील्ड उसमें रहेगी। पहले भी मैंने ये बात बताई है, पूरा टेस्ट संबंधित बात। स्क्रीनिंग टेस्ट में साठ से सत्तर फीसदी विषय से संबंधित, शेष तीस से चालीस फीसदी में अपने जनरल नॉलेज होगी, हरियाणा जी के होगी और अलग मैथ वगैरह ये सभी कुछ होंगे। इन तीस या चालीस फीसदी सवालों में अब फील्ड के सवाल शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि एसएससी पैटर्न पर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ग्रुप सी पदों का स्क्रीनिंग टेस्ट लेगा। एसएससी कंबाइंड परीक्षा लेता है। उन्होंने बताया कि इस बार प्रयास रहेगा कि ग्रुप डी का सीईटी अपने ज़िले में हो। अगर ऐसा संभव हुआ तो दिव्यांग और महिला उम्मीदवारों को अपने ही ज़िले में बुलाया जाएगा। अगर उस ज़िले में परीक्षा केंद्रों की कमी रहती है तो साथ लगते ज़िलों में भेजा जा सकता है।
ग्रुप सी के कुछ और पदों की शैक्षणिक योग्यता दसवीं है, इसलिए सरकार को भेजा है पत्र अध्यक्ष। कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री ने बताया कि अभी प्रदेश सरकार ने ग्रुप सी पदों के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो ना बारहवीं कर रखी है, लेकिन कुछ कुछ पद दोस्तों ऐसे हैं जिनमें शैक्षणिक योग्यता दसवीं है और उन्हें इसलिए सरकार को भेजा है मांग पत्र कि जो तकनीकी स्तर के पद हैं या और पद हैं जिनमें दसवीं तक की वो है दोस्तों, जैसे मसलन ड्राइवर, लाइनमैन जैसे पद, ऐसे पद हैं जिनकी शैक्षणिक योग्यता दसवीं है, तो क्या ग्रुप डी के लिए इसमें बनाए जाएँगे? तो कुछ विभागों ने अभी भी योग्यता दसवीं है, इसके लिए पढ़ा लिखा होना जरूरी है, जबकि ग्रुप डी पदों के लिए शैक्षणिक न्यूनतम योग्यता जो है वो दसवीं की गई है। ग्रुप डी के भी फिलहाल लगभग चौदह हज़ार पदों के लिए सीईटी होगा। शनिवार तेरह जनवरी तक आठ इक्यासी विभागों से ग्रुप डी के लगभग तेरह हज़ार सात सौ पत्र जो सात सौ बारह लगभग जो पोस्ट की जो रिक्रूटमेंट है ना दोस्तों, वो बोर्ड के पास आ चुकी लगभग तेरह हज़ार की, और पहले बोल रहे थे लगभग बीस से बाईस हज़ार पदों पर यह भर्ती होनी है। तो भर्ती तो लगभग दोस्तों बीस हज़ार के अराउंड ही होगी, क्योंकि अभी तक जो मांग पत्र है अन्य डिपार्टमेंट, बहुत सारे डिपार्टमेंट के भी इनमें रहती है। ग्रुप सी के पदों का विज्ञापन दो सप्ताह के भीतर संभव, सभी सीईटी पास करने पास को आवेदन का अवसर देंगे। तो लगभग सीईटी सभी जिन्होंने पास किया हुआ उनको सभी को अवसर मिलेगा, क्योंकि दोस्तों इसमें बावन से चौवन प्रकार के जो है ना ग्रुप बनाए गए हैं, अभी उनके बारे में मैं बताऊंगा। आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री ने बताया कि चूंकि सीईटी परिणाम आ चुका है, इसलिए ग्रुप सी के लगभग सैंतीस हज़ार पदों का विज्ञापन दो सप्ताह के भीतर संभव है। आयोग ने इसकी तैयारी कर ली है। उन्होंने बताया कि जितने भी उम्मीदवारों ने ग्रुप सी के लिए सीईटी टेस्ट पास किया है उन सभी को आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। आवेदन के बाद आयोग पदों की संख्या और कैटेगरी अनुसार सीईटी स्कोर के अनुसार टॉप चार गुना को स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए मौका देगा। उन्होंने बताया कि चूंकि ग्रुप सी पदों को पोस्ट ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन या टेन जमा दो और दसवीं और तकनीकी शैक्षणिक योग्यता के अनुसार जो है ना चौवन ग्रुपों में बांटा गया है। स्क्रीनिंग टेस्ट में सभी को बैठने का मौका मिलेगा, क्योंकि पदों का समूह बना लिया है। अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री ने बताया कि पटवारी, ग्राम सचिव, कनाल पटवारी, क्लर्क जैसे पदों का समूह बनाया गया है। इसी तरह stenographer, civil engineer, mechanical engineer जैसे पदों का समूह बनाया गया है। बीएससी का अलग समूह बनाया गया तो एक जैसे तकनीकी पदों का अलग समूह बनाया गया है। अध्यक्ष ने बताया कि जब आवेदन भरे जाएंगे तो उम्मीदवारों के पदों और विभागों का चयन करने का ऑप्शन उन्हें दिया जाएगा, यानी कि कौन से उसमें आप नौकरी करना चाहते हैं। उसके बाद देखिए, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी की लगभग अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ तिरपन पदों का विज्ञापन जारी करने की तैयारी कर ली है। लगभग उनतीस हज़ार के तकरीबन ये पद अभी हो चुके हैं। अगले दो सप्ताह के भीतर ये विज्ञापन जो है ना सार्वजनिक कर दिया जाएगा। एग्जाम सत्र के अनुसार इन्हें चौवन ग्रुप में बांटा गया, जो नीचे मैं आपको बताऊंगा दोस्तों इनके बारे में। चौवन ग्रुप में पदों के लिए जो है ना सी टी पास होना जरूरी है। टीजीटी के चौहत्तर सौ इकहत्तर पदों का अलग पचपनवा ग्रुप बनेगा, यानी टीजीटी के लिए तो दोस्तों आप सभी जानते हैं सीईटी से अलग जो है ना एच टेट जरूरी है। यही तरह इसी तरह ग्रुप सी के कुल छत्तीस हज़ार जो है ना तीन सौ चौबीस पदों का विज्ञापन जारी होगा। इस बीच कुछ और भी पद आयोग के पास आएंगे तो उन्हें भी विज्ञापित किया जाएगा। अब ये देखिए जो ये चौवन ग्रुप है इनके बारे में बताता हूँ। इनमें पदों के नाम, एग्जाम का लेवल और पदों की संख्या क्या रहेगी।
सबसे पहले मैं बात करता हूँ जैसे ग्रुप एक में क्या रहेगा, सिविल इंजीनियरिंग के पद रहेंगे दोस्तों। इसमें कुल पद पाँच सौ चौवन हैं। एग्जाम का level diploma in civil engineering के अनुसार रहेगा। इसमें सहायक प्रबंधक के जो जूनियर इंजीनियर सिविल के पाँच सौ अड़तालीस, सेक्शन ऑफिसर के ये पोस्ट वाइज भी हैं। ग्रुप डी में क्या रहेगा, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से संबंधित रहेगा, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल में यहाँ पर फिर इनकी पोस्ट रहेंगी। ग्रुप थ्री में क्या है दोस्तों, ये इंजीनियरिंग से संबंधित है, ग्रुप थ्री भी इंजीनियरिंग है। ग्रुप फोर में है दोस्तों कंप्यूटर टेक्नीशियन के कुल बारह पद रहेंगे। एग्जाम का लेवल तीन वर्षीय डिप्लोमा रहेगा। यहाँ पे एग्जाम का लेवल रहेगा दोस्तों तीन वर्षीय डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग और कंप्यूटर टेक्नीशियन के दस और कंप्यूटर प्रोग्रामर के इसमें दो पोस्ट इसमें रहेंगी। ये ग्रुप चार का था दोस्तों। उसके बाद ग्रुप पाँच में है आर्टिक आर्किटेक्चरल सहायक, इसमें ड्राफ्ट्समैन सिविल के कुल सत्रह पद हैं। एग्जाम का लेवल तीन वर्षीय डिप्लोमा के अनुसार इसमें रहेगा। आर्किटेक्चरल असिस्टेंट के साथ जूनियर ड्राफ्ट्समैन के आठ और सीनियर ड्राफ्ट्समैन के दो इसमें पद रहेंगे। ग्रुप छः में अकाउंट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के रहेंगे दोस्तों। ग्रुप सात में आपके फिर सीड सर्टिफिकेशन अफसर के रहेंगे। ग्रुप आठ में एनालिस्ट और केमिस्ट के पद इसमें रहेंगे। उसके बाद देख लेते हैं भाई ग्रुप नौ में आपका लॉ ग्रेजुएट लॉ से संबंधित रहेंगे, यानी लॉ ग्रेजुएट के। ग्रुप दस में स्टैटिकल पोस्ट आपकी रहेंगी। ग्रुप ग्यारह में डाइटिशियन के रहेंगे। बारह में स्टेशन फायर अफसर के रहेंगे दोस्तों। इसमें डिप्लोमा इन फायर जो किया होगा वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। ग्रुप तेरह में सहायक सूचना जनसंपर्क अधिकारी के रहेंगे। ग्रुप चौदह में इंस्पेक्टर लीगल मेट्रोलॉजी से संबंधित रहेंगे। ग्रुप पंद्रह में फार्मासिस्ट के रहेंगे। फार्मासिस्ट के कुल 170 पद होंगे। एग्जाम का लेवल साइंस के साथ दसवीं जमा डिप्लोमा इन फार्मेसी फार्मासिस्ट के 170 पद इसमें रहेंगे। उसके बाद है ग्रुप सोलह में स्टाफ नर्स के कुल सात सौ छप्पन पद रहेंगे। उसके बाद बीएससी नर्सिंग या वो होना चाहिए इसमें। ग्रुप सत्रह में स्पोर्ट्स कोच, स्पोर्ट्स कोच के कुल 225 पोस्ट इसमें है। एग्जाम का लेवल दोस्तों ग्रेजुएट जमा स्पोर्ट्स नॉलेज इसमें रहेगी। इसमें अलग अलग पोस्ट पोस्ट हैं, फिर जूनियर कोच वगैरह के जूनियर बैडमिंटन कोच अलग अलग हैं दोस्तों इसमें। उसके बाद फिर आपका ग्रुप अठारह में लाइब्रेरियन के कुल एक सौ छियासठ पोस्ट रहेंगी। ये भी graduate level diploma in library science के टाइप में रहेगा। ग्रुप उन्नीस में दोस्तों स्टेनोग्राफर ग्रेजुएट लेवल स्टेनो के सभी इसमें होंगे। ग्रुप बीस में है वर्क सुपरवाइजर, इसमें कुल एक सौ तेईस पद रहेंगे। मतलब दोस्तों जो सारे ग्रुप बताए गए ना, उसमें जो ग्रुप से रिलेटेड को जो जो वैकेंसी है वो उसी ग्रुप के अंदर ली गई हैं। उसके बाद जैसे मैं आपको बताता हूँ इक्कीस में, ग्रुप इक्कीस में जो अकाउंट ग्रेजुएट लेवल, तो अकाउंटेंट्स के जो भी पद हैं, चाहे अकाउंटेंट्स क्लर्क हो, ऑडिटर हो, इंस्पेक्टर हो, ये सभी आपके अकाउंट्स एंड ग्रेजुएट लेवल में आएंगे। ग्रुप इक्कीस में इसके सभी एग्जाम होंगे। <clears throat> उसके बाद है दोस्तों ग्रुप बाईस में, ग्रुप बाईस में A L M shift account attendant electrician, इनके कुल पद इसमें रहेंगे। ग्रुप तेईस में रहेंगे वी एल डी, यानी जो है ना इसके दोस्तों छः सौ बत्तीस पोस्ट रहेंगे। एग्जाम का लेवल दसवीं जमा वी एल डी दो साल का डिप्लोमा इसमें होना चाहिए। ये दोस्तों वेटरनरी से रिलेटेड है। उसके बाद भी आपका ग्रुप चौबीस में कृषि से संबंधित इसमें कुल पद रहेंगे, जैसे एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर होगा, सहायक प्रबंधक प्रबंधक होगा, हॉर्टिकल्चर जूनियर इंजीनियर होगा, इस तरीके के। ग्रुप पच्चीस में आपके रहेंगे भी साइंटिफिक असिस्टेंट के पद। ग्रुप छब्बीस में ड्राफ्ट्समैन सिविल के, ग्रुप सत्ताईस में स्टैटिकल पद ग्रेजुएट के, ग्रुप अट्ठाईस में स्टेनोग्राफर के, फिर प्लस टू लेवल के, ग्रुप उनतीस में मैकेनिक के दोस्तों, और ग्रुप तीस में उसके बाद बात करता हूँ फायर ऑपरेटर के, ग्रुप इकतीस में फीटर के जो आईटीआई से संबंधित पोस्ट हैं। ग्रुप बत्तीस में आपका मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर के, ग्रुप तैंतीस में ड्राफ्ट्समैन इलेक्ट्रिकल के, ग्रुप चौंतीस में आपके रहेंगे ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल के, ग्रुप पैंतीस में सब फोर फायर अफसर, ग्रुप छत्तीस लेबोरेटरी टेक्नीशियन, तीस में आपका सैनिटरी इंस्पेक्टर, अड़तीस में वेल्डर, उनतालीस में दोस्तों आर्टिफिशियल, चालीस में टर्नर, उसके बाद इकतालीस में मैसन, बयालीस में प्लम्बर, तिरतालीस में प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी, चौवालीस में डिस्टेंस डिस्पेंसर, छियालीस में दोस्तों आपका जो कृषि से संबंधित प्लस टू से बेस पर, सैंतालीस में डेंटल हाइजीनिस्ट, अड़तालीस में ऑथमोलॉजिक असिस्टेंट, उनचास में ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट, पचास में लैब असिस्टेंट और डिप्टी रेंजर, इक्यावन में इंडियन कुक। इसके बाद ये अलग है अभी बावन में कॉमन ग्रेजुएट लेवल, इसमें आपका लेवल रहे हाँ, ले, जो रहेगा दोस्तों एग्जाम का लेवल हायर सेकेंडरी लेवल इसमें रहेगा। उसके बाद तिरपन की बात करता हूँ, जो ना बावन में सबसे ज़्यादा रहेंगे दोस्तों, जैसे आपका बात करता हूँ मैं assistant, assistant archivist, food and supplies अफसर, ये कैनाल पटवारी, लगभग जो रहेंगे आपके ज़्यादा सबसे ज़्यादा पदवी रहेंगे दोस्तों ग्रुप बावन में। नगर परिषद सचिव होगा, पंचायत ऑफिसर होगा, आपका पटवारी होगा, ये सभी इस तरीके के पद जो हैं आपके ग्रुप बावन में रहेंगे। यानी सबसे ज़्यादा जो एग्ज़ाम की अगर बताऊं बात तो दोस्तों वो आपके ग्रुप बावन में रहेंगे। ग्रुप तिरपन में रहेंगे फिर हायर सेकेंडरी लेवल के तीन हज़ार तीन सौ सत्रह पद ये आपके बताए गए हैं। और ग्रुप चौवन में लास्ट आपके लिए सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, जिनकी भी एज हरियाणा पुलिस की है, क्योंकि हरियाणा पुलिस में दोस्तों कम से कम मैं बात करूं तो चार गुना नहीं, यहाँ पर दस से पंद्रह गुना कैंडिडेट आएंगे। क्योंकि देखिए सात गुना का तो आप फिजिकल के लिए ही हरियाणा पुलिस वाले जो कैंडिडेट हैं वे आते हैं, बोर्ड उनको लेता है, तो दस से पंद्रह गुना को यहाँ मौका ज़रूर मिलेगा। तो सिपाही पद के लिए पुलिस का जो एग्ज़ाम देने की सोच रहे हैं अब की बार, तो वह इस एग्ज़ाम की तैयारी ज़रूर कर लें, क्योंकि अब की बार मौका है दोस्तों हरियाणा पुलिस में बहुत ही अच्छा मौका रहेगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत कम रहेगा, दस से पंद्रह गुना लेंगे तो जिनके जो पॉइंट पर पास हुए हैं, जैसे जनरल में अगर बात करूँ पैंतालीस छियालीस नंबर लिए हैं जो पास हुआ है, चाहे कैटेगरीज में अड़तीस नंबर लिए हैं या और जितने पास हुए हैं, तो उन पासिंग्स को भी दोस्तों मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे नंबर में मौका ज़रूर मिलेगा अगर उनकी हरियाणा पुलिस की एज है तो। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना दोस्तों, और तैयारी को अभी एक बार फिर से तैयार कर तैयारी को एक बार फिर से अपनी तैयारी में दिन रात जुट जाओ और तैयारी अच्छी कर दो, ताकि जो एक से दो महीना आपके पास है, इसके बाद आपके डायरेक्ट एग्जाम शुरू होंगे। क्योंकि अब की बार थोड़े थोड़े बच्चों के एग्जाम होने हैं, कोई ज़्यादा भीड़ नहीं होनी, कई कई शिफ्टों में एग्जाम नहीं होगा, एक से दो शिफ्ट में ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम एग्जाम आपके निपट जाएंगे। तो अपनी तैयारी को पुख्ता कर दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।